गर्मी के मौसम में दही कर्ड का सेवन स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि दही के अंदर पोषक तत्वों का भंडार होता है, साथ ही इसकी तासीर भी ठंडी होती है, इसलिए इसका सेवन करने से कई बीमारियां दूर होती है। दही में calcium, protein, vitamin, lactose, iron, phosphorus, vitamin A, vitamin E, vitamin C, folate, vitamin B दो, विटामिन बी बारह जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो स्वास्थ्य के लिए काफी लाभदायक साबित होता है। लेकिन दही खाने के कई फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी होते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम आपको बताएंगे कि दही खाने के क्या-क्या फायदे और नुकसान होते हैं। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो शुरू। सबसे पहले दही के उपयोग बता देते हैं। एक, दही का उपयोग लस्सी बनाने के लिए किया जा सकता है। दो, दही का उपयोग छाछ बनाने के लिए किया जा सकता है। तीन, दही का उपयोग कई सब्जी को बनाने के लिए किया जाता है। चार, दही का उपयोग dahi vada बनाने के लिए किया जा सकता है। पाँच, फलों के साथ दही का उपयोग डेजर्ट बनाने के लिए किया जा सकता है। छह, दही का रायता बनाकर भी सेवन किया जा सकता है। सात, दही का फेस पैक बनाकर चेहरे पर लगाया जा सकता है। आठ, दही को बालों में लगाया जा सकता है। अब बताते हैं दही के फायदे क्या होते हैं। एक, दही में विटामिन सी की अच्छी मात्रा मौजूद होती है। साथ ही दही में कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो शरीर में मौजूद हानिकारक बैक्टीरिया को नष्ट करने में मदद करते हैं, इसलिए इसका सेवन करने से रोग प्रतिरोधक इम्यूनिटी क्षमता मजबूत होती है, जिससे आप कई बीमारियों की चपेट में आने से बच सकते हैं। दो, दही का सेवन पेट के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि दही पेट को ठंडक पहुंचाती है, साथ ही पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है और पेट संबंधी कई परेशानियों को दूर करने में मदद करती है। तीन, गर्मी के मौसम में दही का सेवन करने से शरीर हाइड्रेट हाइड्रेट रहता है, साथ ही शरीर में एनर्जी भी बनी रहती है। चार, दही का सेवन हड्डियों के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि दही में कैल्शियम की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, जो हड्डियों को मजबूत बनाने में मददगार साबित होती है। पाँच, दही का सेवन वजन कम करने में मदद करता है, क्योंकि दही में कई विटामिन्स मौजूद होते हैं जो पेट को काफी देर तक भरा भरा रखते हैं, जिससे जल्दी भूख नहीं लगती है। छह, दही में बेसन मिलाकर फेस पैक बनाया जा सकता है, जिसको चेहरे पर लगाने से स्किन संबंधी कई परेशानियां दूर होती है, साथ ही चेहरे पर ग्लो भी आता है। सात, दही का सेवन ब्लड प्रेशर वाले मरीजों के लिए फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि दही का सेवन करने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। और अब हम आपको बताते हैं dahi ke nuksan। एक, सर्दी खांसी की शिकायत होने पर दही का सेवन नहीं करना चाहिए।
दो, अस्थमा के मरीजों को दही का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका सेवन उनके लिए हानिकारक साबित होता है। तीन, दही का अधिक मात्रा में सेवन करने से एसिडिटी की शिकायत हो सकती है। चार, दही से कई लोगों को एलर्जी होती है, ऐसे में इसका सेवन करने से स्किन संबंधी परेशानी हो सकती है। पाँच, जिन लोगों को आर्थराइटिस की शिकायत होती है, उनको दही का सेवन करने से बचना चाहिए। अस्वीकरण सलाह सहित यह सामग्री केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है। यह किसी भी तरह से योग्य चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से सलाह करें। All World Online इस जानकारी के लिए जिम्मेदारी का दावा नहीं करता है।